हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग जो चैप्टर करने जा रहे हैं इस चैप्टर का नाम है प्रोबेबिलिटी। ठीक है, तो प्रोबेबिलिटी का मतलब क्या होता है, सपोज हम एक कॉइन को टॉस किए, अब वो हेड आएगा कि टेल, कितने बार हेड आ सकता है कितने बार टेल, तो प्रीवियस एक्सपीरियंस को देख के या फिर कौन सा ऑब्जेक्ट ज़्यादा है उसको देख के हम लोग प्रोबेबिलिटी निकालते हैं। जैसे हम लोग पहला सम्स करते हैं कि सपोज एक बॉक्स है, a box contains 5 white ball, 8 red balls and 20 blue balls. बोलेगा find the probability of taking out a white ball. तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले ये सारा ऐड कर देंगे। पहले सारा ऐड करेंगे तो कितना होगा, 20 प्लस 8 28 और प्लस 3 33 बाई टोटल कितना होगा 8। जो टोटल आएगा उसको हम लोग कहाँ रख देंगे, नीचे। और probability of white ball क्या है, ऊपर में 5, तो ये हो गया हमारा आंसर। ठीक है, बोलेगा find the probability of red और blue ball, probability of finding red और ब्लू बॉल, तो रेड और ब्लू बॉल कितना हो गया दोनों मिला के 28, बाई नीचे में कितना होगा 33। ये आंसर है। ये हुआ पहला टाइप का सम्स। अब हम लोग सु-, सीखते हैं दूसरे टाइप का सम्स, जिसमें कि क्या होगा कि सपोज हम एक टीम का दिया है, जैसे Indian team, the probability of winning Indian team, suppose India और ऑस्ट्रेलिया का मैच हो रहा है, probability of winning a game, जैसे इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच हो रहा है तो इसका probability of winning a game है 0.68, तो what is the probability of losing it, तो ये कैसे निकालेंगे, what is the probability of losing, मतलब विनिंग का probability 0.68, total होता है मतलब 100, 100 मतलब 1, 1 या 100%, तो probability ऑफ लूजिंग वो जो निकालेंगे, probability ऑफ लूजिंग जो होगा 1 माइनस 0.68 कितना हो जाएगा 0.32 उसका probability ऑफ लूजिंग होगा। ठीक है, ये हुआ हमारा अगला सम्स। अब हम लोग करेंगे कि कॉइन्स को हम टॉस करेंगे तो कितना आउटकम्स आएगा, ये सब हमको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो नंबर ऑफ आउटकम्स जो आएगा, अगर हम कॉइन को टॉस करते हैं तो नंबर ऑफ आउटकम्स एक कॉइन को टॉस करने में कितना आएगा या दो कॉइन्स को, उसका आंसर है 2 टू the power N, जहाँ पे कि एन क्या है, where n is the number of coins.
Number of coins. अब जैसे हम एक कॉइन को टॉस कर रहे हैं तो टू का पावर एन मतलब एन मतलब एक ही कॉइन है तो दो आउटकम आ गया। क्या क्या आएगा आउटकम? एक तो या तो हेड या तो टेल। अगर दो कॉइन टॉस करेंगे तो कितना आउटकम आना चाहिए? टू का पावर एन मतलब यहाँ पे टू है तो टू प्लेस करेंगे, टू स्क्वायर मतलब two into two that is equals to four. If three coins are tossed, अगर तीन कॉइन को टॉस करते हैं तो यह आएगा two to the power three that is equals to two into two into two and that will be equals to eight outcomes. अब पहला वाला का तो हेड टेल ठीक है, दो कॉइन से तो चार आउटकम आएगा। जब दो कॉइन आएगा तो क्या क्या आउटकम है? चार आउटकम। तो दो कॉइन एक संग टॉस किए, या तो दोनों हेड आएगा या तो दोनों टेल आएगा, या तो फिर एक हेड, पहला हेड दूसरा टेल, या तो पहला टेल और दूसरा हेड आएगा। इसके अलावा कोई आउटकम आ ही नहीं सकता, ठीक है। अब तीन कॉइन होगा तो कैसा आउटकम आएगा? तीन कॉइन है तो या तो तीनों हेड आ गया, या तो फिर तीनों टेल आ गया, या तो पहला हेड बाकी टेल, या तो फिर टेल हेड टेल, या तो फिर टेल टेल हेड, या तो फिर टेल हेड हेड, या तो फिर हेड टेल हेड, या तो फिर हेड हेड टेल, ये आएगा। तो आप लोग जरूरत पड़े तो कि स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि कॉइन्स का केस हम लोग को कैसे पढ़ना है। अब ये कॉइन्स का केस हो जाने के बाद हम लोग अब पढ़ेंगे कार्ड्स का केस। कार्ड्स होता है how many cards are there in a pack. So in a pack there are 52 cards. In a pack how many cards are there? तो in a pack there are 52 cards. A card contains 52. 52 cards are there in a packet. अब ये जो 52 कार्ड्स होता है ये चार टाइप में होता है। चार टाइप में 52 को 4 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा? 13। अब 13 13 करके जो है ये कार्ड्स जो है वो अरेंज होगा। कैसे अरेंज होगा? तो कार्ड्स होता है फोर टाइप्स का। फोर टाइप्स का कार्ड होता है। एक होता है रेड कार्ड जिसके अंदर दो आता है, हार्ट एंड डायमंड, और दूसरा जो है वो ब्लैक कार्ड आता है। ब्लैक कार्ड का होता है स्पेड्स एंड क्लब, ठीक है, तो अब इसमें क्या होता है, चार टाइप होता है, तेरह तेरह करके होगा, king queen jack ace two three four five six seven eight nine ten. अब ऐसे ही करके होगा फिर से, king queen jack ace two three four five six seven eight nine ten. फिर से king queen jack ace two three four five six seven eight nine ten, और फिर से king queen jack ace two three four five six seven eight nine ten. तो ये थर्टीन थर्टीन कार्ड्स होता है। ये क्लब्स मान लेते हैं इसको, इसको मान लेते हैं स्पेड्स, ये हो गया हार्ट और ये हो गया डायमंड। तो ये दोनों है रेड कार्ड और ये दोनों है ब्लैक कार्ड। अब ये जो किंग क्वीन जैक होता है इसका एक और नाम है, इसको बोलता है फेस कार्ड्स। और यहाँ पे किंग क्वीन जैक और एस ये सारा मिला दें एस तक, तो इसको बोलते हैं कार्ड्स ऑफ ऑनर। ठीक है, तो ये हो गया 52 कार्ड्स के बारे में, जो कि हमें जान के इसके रिलेटेड सम्स बनाना है। ठीक है, अब हम लोग आगे करते हैं। अब डाइस का सम्स जो है बचा हुआ है वो हमको करना है। डाइस, लूडो डाइस। तो लूडो डाइस में क्या होता है कि अगर हम एक डाइस में तो छः रहता है outcome, one two three four five six, so उसका नंबर ऑफ आउटकम्स का फॉर्मूला होता है six to the power N. वो होता है six to the power N, where N is the number of dice. तो अगर डाइस का नंबर, नंबर ऑफ डाइस जो है अगर वन होता है तो सिक्स का power one that is equal to six outcome. तो सिक्स आउटकम तो पता है हम लोग को, one two three four five six. पर क्या होगा अगर हम दो डाइस फेंकें, दो, दो डाइस एक संग डाल के भी खेलता है बहुत जन, तो नंबर ऑफ डाइस जो है अगर हो गया टू, तो कितना नंबर ऑफ आउटकम्स आएगा? तो नंबर ऑफ जो आउटकम्स जो आएगा वो होगा सिक्स का पावर टू, सिक्स का पावर टू मतलब six into six that is thirty six. ठीक है, ये यहाँ तक हम लोग देख लेते हैं। अब ये जो आउटकम्स थर्टी सिक्स आएगा इसको कैसे लिखेंगे वो हम लोग लिखते हैं। तो थर्टी सिक्स आउटकम जब आएगा तो फिर थर्टी सिक्स आउटकम जो आएगा उसमें ऐसे लिखेंगे one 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 two one three one four one five one six. फिर नेक्स्ट वाला भी आएगा two one two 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 three Two four, two five, two six, फिर three one, three two, three three, three four, three five, three six, फिर four one, four two, four three, four four, four five, four six, फिर five one, five two, five three, five four, five five, five six, फिर सिक्स वन, सिक्स टू।